हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है एक बार Vishnu Jiratee cars YouTube channel पर। और आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है उन लोगों के लिए जो पहली बार कार चलाना चाहते हैं या जिन लोगों के घर कार तो है लेकिन उनको चलाते नहीं आती है, या अब नई कार खरीदना चाहते हैं और अभी उनको कार चलाते नहीं आती है और कार चलाना सीखना चाहते हैं, तो कार कैसे चलाते हैं इस वीडियो में हम कंप्लीटली इस बात को जानने वाले हैं। मैं इस वीडियो को दो पार्ट्स में डिवाइड करूंगा, मतलब दो वीडियोस हम बनाएंगे। पहले वीडियो में हम कार्स के basics को समझने वाले हैं कि आखिर कार के वो कौन से पॉइंट्स हैं जिनको हमको हमेशा ध्यान रखना होता है कार चलाते समय, हमको उनको माइंड में बिठा करके, माइंड में रख करके, और कौन-कौन से ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम यूज़ करते हैं कार चलाते समय। तो एक तो ये हमारा वीडियो बनेगा और दूसरा वीडियो सारी जो basics आज हम सीखेंगे उन basics का यूज़ करके अगले वीडियो में हम कार को चला करके प्रैक्टिकल करेंगे। प्रैक्टिकल करके मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कार चलती है और कार चलाते समय फिर कौन सी बातों का ध्यान रखना है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बेसिक्स सीखेंगे और नेक्स्ट वीडियो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। आप इस वीडियो को देखने के बाद और उस वीडियो को जरूर देखिए ताकि आपका लेसन कंप्लीट हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं बेसिक से। सबसे पहला बेसिक तो ये है कि आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट हो जाइए कि आप कार चलाना सीख जाएंगे। आपके मन में ये डाउट नहीं होना चाहिए किसी भी तरह से कि आप नहीं चला पाएंगे। सब कोई कार चला सकते हैं। कार चलाना मैं ये कह सकता हूं कि बाइक चलाने से भी आसान है। इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। घबराना, कार चलाते समय घबराना बिल्कुल भी नहीं है। घबराने की वजह से, मन में डाउट होने की वजह से हम कार नहीं चला पाते हैं। तो सबसे पहला बेसिक तो हमारा यह है कि हमको बिल्कुल कार चलाते समय घबराना नहीं है। चलिए अब कुछ कार के कोई पॉइंट्स हैं, कुछ इसके पार्ट्स हैं जिनको हमको कार चलाते समय यूज करना होता है, उनका बेसिक इंफॉर्मेशन मैं आपको देता हूं। सबसे पहले जब भी आप कार चलाएंगे आपके हाथ में आएगी ये की। कोई सी भी गाड़ी आपके पास होगी, कोई सी भी कार आपके पास होगी, उस कार की की आपके पास होगी। तो इस की का पहली बार बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। जैसे ही आपके हाथ में की आती है आप डायरेक्ट का की को कार को स्टार्ट करने के लिए यूज नहीं करेंगे। बिल्कुल साइड में मैंने देखी यहाँ पर रख दी है की को। की को सबसे पहले यूज नहीं करना है। सबसे पहले क्या करना है वो मैं आपको समझा रहा हूं। तो देखिए, सबसे पहले आपको जब कार चलाना सीखना है तो जो पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं उन पार्ट्स को सबसे पहले समझ लो। सबसे पहले ये दिख रहा है आपको स्टीयरिंग। ये स्टीयरिंग है, ये कार को इधर उधर टर्न करने के लिए, लेफ्ट टर्न करना है या राइट टर्न करना है, ये काम है इस स्टीयरिंग का। तो इस स्टीयरिंग पर हाथ सबसे पहले इस तरह से रखिए, ये वाला हाथ लेफ्ट हैंड यहाँ पर रखिए, राइट वाला हैंड यहाँ पर रखिए और बिल्कुल इसको कॉन्फिडेंटली पकड़ना सीखिए। सबसे पहले हर जगह से इसको एकदम अपने ग्रेब में ले लीजिए। आप इसके ऊपर, इस स्टीयरिंग के ऊपर कॉन्फिडेंट हो जाइए। बार बार इसको इस तरह से अपने हाथ को इस स्टीयरिंग पर घुमाने से क्या होता है, हमारे पकड़ में आता है, हम चीज़ों को समझ पाते हैं। इसका स्टीयरिंग हमारे कंट्रोल में हो जाता है, हम ऐसा समझते हैं। क्योंकि पहली बार जब कार चलाते हैं ना तो स्टीयरिंग का जो साइज़ है, उस साइज़ से भी हम फेमिलियर नहीं होते हैं, हमारे हाथ स्टीयरिंग के साइज़ से फेमिलियर नहीं होते हैं। इसलिए सबसे पहला क्या है काम कि बहुत देर तक, कम से कम पाँच मिनट तक आप इसको इस तरह से टच कीजिए, अलग-अलग जगह से इसको पकड़िए, इधर उधर पकड़िए, आप इसको अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश कीजिए कि आप कॉन्फिडेंट हो रहे हैं कि आप अब कार चला लेंगे, किधर किधर टर्न हो सकता है, इधर टर्न हो सकता है, इधर टर्न हो सकता है। अपने हाथों को इस तरह से घुमाइए ताकि आप इस स्टीयरिंग से फेमिलियर हो जाएं। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये रहा। स्टीयरिंग के बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है पैरों का कंट्रोल। अब देखो, पैरों में आपको थ्री पैडल्स मिलते हैं। यदि आपके पास मैनुअल कार है तो आपके पास थ्री पैडल्स होंगे। देखो, one two three, one two three, ये थ्री पैडल्स आपके पास है। तो सबसे पहले इस लेफ्ट पैडल की बात कर रहा हूँ। और एक बात इंपॉर्टेंट है जिसको मैं आपको शो करके भी दिखा रहा हूँ कि लेफ्ट लेग से सिर्फ एक ही पैडल चलता है, ये वाला, जिसको हम क्लच कहते हैं। जबकि राइट लेग से आपको दो पैडल्स कंट्रोल करने होते हैं। राइट लेग से दो पैडल्स कंट्रोल करेंगे। ये है एक्सेलरेटर सबसे राइट वाला, और जो मिडिल वाला पैडल है ये है ब्रेक। ये ब्रेक लगाने के लिए, गाड़ी को रोकने के लिए यूज़ करते हैं। एक्सेलरेटर को गाड़ी बढ़ाने के लिए, गाड़ी को स्पीड देने के लिए यूज़ करते हैं, जबकि ये क्लच है जो कि गियर शिफ्ट को कंट्रोल करने के लिए यूज़ होता है। तो आपके पास थ्री पैडल्स हैं और टू लेग्स हैं। थ्री पैडल्स में से लेफ्ट पैडल या लेफ्ट लेग से लेफ्ट पैडल को ही सिर्फ हमको चलाना है, जबकि राइट लेग से दो पैडल चलाना है। ये हमेशा ध्यान रखें, कभी भी लेफ्ट लेग से ब्रेक लगाने की कोशिश नहीं करना है, हमेशा ब्रेक राइट लेग से ही लगाना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके सबसे पहले तो है क्लच, और क्लच को बार-बार आपको इस तरह से चलाना सीखना है। तो जब गाड़ी चलाओ आप तो आपको कुछ देर तक इसको, आ, इस तरह से प्रेस करते रहना है। जब पहली बार गाड़ी चलाओ तब की बात कर रहे हैं। इस तरह से आप उस पर कंट्रोल लीजिए। आपके पैर को हैबिट होना चाहिए कि क्लच को प्रेस कैसे करना है। एक बार इस तरह से चलाना सीखिए, उसके बाद इसको धीरे-धीरे प्रेस करना और धीरे-धीरे रिलीज करना भी सीखना है। धीरे-धीरे इस तरह से स्लोली प्रेस करना है, स्लोली रिलीज करना है, स्लोली प्रेस करना है, स्लोली रिलीज करना है। इस तरह से क्लच की प्रैक्टिस करना है, क्लच को चलाने की प्रैक्टिस करना है। दूसरे नंबर पर आपके पास है एक्सेलरेटर। एक्सेलरेटर का यूज़ हम गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए करेंगे, एक्सेलरेट करने के लिए, स्पीड देने के लिए करेंगे। धीरे-धीरे इसको थोड़ा-थोड़ा प्रेस करने की प्रैक्टिस कीजिए इस तरह से।
राइट लेग से एक्सेलरेटर को प्रेस करने की कोशिश कीजिए और राइट लेग से ही ब्रेक को प्रेस करने की कोशिश कीजिए। इस तरह से एक बार इधर, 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 एक बार इधर। इससे क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस होगी, क्योंकि जब भी आप गाड़ी चलाएंगे तो आपको बार-बार एक्सेलरेटर पर प्रेस करना पड़ेगा, एक्सेलरेट करना पड़ेगा गाड़ी को, बार-बार ब्रेक पर आ, प्रेस करना पड़ेगा, गाड़ी को बार-बार रोकना पड़ेगा। ये प्रैक्टिस आपको करना है। तो ये दूसरा पॉइंट था। पहला पॉइंट था हमारा स्टीयरिंग का और दूसरा पॉइंट था ये, ये पैडल कंट्रोल का, जो कि आपको लेग से करना होगा, पैरों से करना होगा। अब तीसरा और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये गियर नॉब। आपके पास यदि मैनुअल वाली कार है तो आपको इस गियर नॉब को शिफ्ट करना या गियर नॉब को चलाना, गियर शिफ्ट करना सीखना ही पड़ेगा कि गियर शिफ्ट कैसे करते हैं। तो ये बीच में जब होता है तो न्यूट्रल होता है, बीच में जब है मैनुअल कार्स के अंदर इस तरह का आता है, बीच में जब होता है तो न्यूट्रल होता है। सबसे पहले जब हम गाड़ी चलाते हैं तो हमको गाड़ी को फर्स्ट गियर में स्टार्ट करना होता है। गाड़ी को फर्स्ट गियर में हम उठाते हैं, चलाते हैं सबसे पहले। तो गाड़ी चलाने के लिए इसको फर्स्ट देखो, आपके पास जो भी कार होगी उस कार में आपको पैटर्न बना हुआ मिल जाएगा कि फर्स्ट किधर है, सेकंड किधर है, थर्ड किधर है, फोर्थ किधर है, फिफ्थ किधर है और रिवर्स गियर किधर है। उस पर जो भी पैटर्न बना हो उस पैटर्न को आपको फॉलो करना पड़ेगा। जैसे ये मेरे पास स्विफ्ट कार है, इस स्विफ्ट में मारुति सुजुकी की स्विफ्ट में ये गियर नॉब दिया हुआ है, इसमें ये पैटर्न बनाया हुआ है जिसमें फर्स्ट गियर पूरा इधर लेफ्ट में धका करके आगे की तरफ प्रेस करना है। देखो ये बीच में अभी यहाँ पर है न्यूट्रल, जब मैं इसको फर्स्ट गियर में डालना चाहता हूँ तो इसको इधर की साइड लेफ्ट में प्रेस करूंगा और आगे की तरफ शिफ्ट कर दूंगा। ठीक है, तो जब गाड़ी आप खड़ी रखें, आप इसको खड़ी गाड़ी में ही प्रैक्टिस कीजिएगा। गाड़ी खड़ी है, आप इसको बार-बार इस तरह से चलाने की प्रैक्टिस कीजिए, फर्स्ट गियर में डालने की प्रैक्टिस कीजिए। ये गया फर्स्ट गियर में, फिर वैसे ही इसको वापस लाए और बीच में वापस कर दिया, न्यूट्रल कर दिया। न्यूट्रल करना, फर्स्ट गियर में डालना, न्यूट्रल करना, फर्स्ट गियर में डालना, न्यूट्रल करना, फर्स्ट गियर में डालना, न्यूट्रल करना। इस तरह से आप पाँच दस बार प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस करने से क्या होगा, आपका कंट्रोल। मेरा बार-बार आपको यही सजेशन है, आप जिन चीज़ों को कार चलाने के लिए यूज़ करेंगे उन पर आपका कंट्रोल होना चाहिए, वो आपके कंट्रोल में ही चलना चाहिए, मन से कुछ भी नहीं चलना चाहिए। ऑटोमेटिक कोई भी ऐसा नहीं कि आपके ध्यान में नहीं है और आपने कोई चीज़ प्रेस कर दी, उससे एक्सीडेंट्स होने की पॉसिबिलिटीज़ होती है। यदि आप एक्सेलरेटर बिना सोचे समझे प्रेस कर देंगे, कोई गियर शिफ्ट कर देंगे तो कोई भी परेशानी आपको आ सकती है। इसलिए इन पर कंट्रोल करना सबसे बड़ा पॉइंट है हमारे लिए। फर्स्ट गियर सीख गए आप, फिर सेकंड गियर। सेकंड गियर जैसे ही आपने ये फर्स्ट गियर लगाया, आप इसको इधर की साइड, जिधर सेकंड गियर का नोब दिया हुआ है, अपनी तरफ दिया हुआ है, पीछे की तरफ दिया हुआ है, मैं इधर शिफ्ट कर सकता हूं उसको। देखो फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, उधर धका करके ही इसको इधर खींचना है हमको, क्योंकि जो फर्स्ट गियर है जस्ट उसके पीछे ही सेकंड गियर है। तो मैं इसको धकाऊंगा पहले तो और उसको इधर खींच लूंगा। ये देखो फर्स्ट गियर और वापस ला करके ये रहा सेकंड गियर। मैंने गियर नॉब को वापस इधर की साइड नहीं आने दिया, न्यूट्रल की साइड नहीं आने दिया। फिर से एक बार करके बताता हूँ, ये रहा फर्स्ट गियर और ये रहा सेकंड गियर। अब देखो यदि मैं इसको न्यूट्रल की साइड ले आता तो ये फोर्थ में चला जाएगा, इसलिए न्यूट्रल की साइड नहीं लेकर के आना है आपको। फर्स्ट गियर और उधर की साइड धकाते हुए ही इसको सेकंड की तरफ लेकर के आ जाना है। क्लियर है? अब देखो जैसे ही हम ये फर्स्ट गियर, ये सेकंड गियर, अब सेकंड गियर से बीच में एक बार वापस ला करके अब इसको छोड़ करके अब बीच में इसको प्रेस करके थर्ड की तरफ ले जाएंगे। थर्ड गियर ये रहा, थर्ड के पीछे फोर्थ गियर। फिर से एक बार करते हैं, first gear, second gear, third gear, fourth gear और इधर प्रेस करके फिफ्थ गियर में हमने डाल दी गाड़ी। तो ये तो बहुत ज़्यादा स्पीड में गाड़ी चलेगी तब की बात है। अलग अलग गियर्स कैसे शिफ्ट करना है ये सबसे पहले हम सीख रहे हैं। जब रिवर्स हमको लेना होगा तो इधर के साइड प्रेस करके गाड़ी को हम जिधर रिवर्स इंडिकेट किया हुआ है उधर हम इसको प्रेस कर देंगे तो रिवर्स में गाड़ी चलने लगेगी। लेकिन गाड़ी चलाते समय आपको रिवर्स में कभी नहीं डालना है। वैसे गाड़ी आपको अलाउ नहीं करेगी, जब चलती रहेगी आगे की तरफ तब पीछे आने के लिए वो आपको अलाउ नहीं करेगी। तो ये था हमारा तीसरा पॉइंट। पहला पॉइंट क्या है हमारा? पहला पॉइंट है स्टीयरिंग कंट्रोल, स्टीयरिंग को कैसे कंट्रोल करना है। दूसरा पॉइंट क्या है हमारा? दूसरा पॉइंट है गियर पेडल्स, गियर पेडल्स को कैसे कंट्रोल करना है। तीसरा पॉइंट क्या है हमारे पास? गियर नॉब, गियर नॉब को कैसे कंट्रोल करना है, कैसे ऑपरेट करना है, ये हमने सीखा। अब अंदर की तीन बातें सीखने के बाद चौथा जो पॉइंट है वो है हमारा गाड़ी का साइज़ माइंड में इमेजिन करना कि गाड़ी का साइज़ क्या है। अब देखो गाड़ी को बार-बार आप आइट साइड घूम करके देखिए, इधर से उधर, गाड़ी को कभी आगे से देखिए कभी पीछे से देखिए, क्योंकि हमको जब भी गाड़ी चलाना होगा तो हमको गाड़ी को पास भी करना है, ओवरटेक करना है, कभी कभी भीड़ में से निकालना है, तो आपको गाड़ी के साइज़ का अंदाज़ा होना चाहिए कि गाड़ी का साइज़ कितना है, कितनी जगह में से गाड़ी निकल जाएगी। अदरवाइज़ यदि आपने गाड़ी के मार्जिन का अंदाज़ा नहीं लगाया तो गाड़ी आपकी कहीं से भी रगड़ खा सकती है, कहीं भी टक्कर लग सकती है, किसी को भी आप टक्कर मार सकते हैं यदि साइज़ का अंदाज़ा नहीं है तो। तो बार बार इधर से उधर, उधर से इधर इसको टच कीजिए, गाड़ी को बार बार टच कीजिए ताकि आपको गाड़ी की फीलिंग आ जाए कि गाड़ी का साइज़ कितना है आपका। ओ आर वी एम को देखिए बार बार, ये जो आपके ग्लास साइड ग्लासेस हैं इनको भी देखिए कि गाड़ी से कितने बाहर निकले हुए हैं, ताकि आपको गाड़ी का कंप्लीट अंदाज़ा आ जाए। गाड़ी की लेंथ को स्टडी कीजिए, क्योंकि जब भी हम ओवरटेक करते हैं तो गाड़ी आ, निकालना होती है हमको बाहर पूरी तरह से, अदरवाइज़ गाड़ी पीछे से यदि टच हो जाएगी तो भी आपका एक्सीडेंट होने का खतरा है। इसलिए गाड़ी की लेंथ को स्टडी कीजिए कि आखिर गाड़ी की लेंथ कितनी है, विड्थ कितनी है, ताकि आप गाड़ी आसानी से भीड़ में चला सके, गाड़ी को निकाल सकें। तो आगे पीछे बार बार चलिए, थोड़ा सा अंदाज़ा लगाइए कि आखिर कितनी जगह है निकालने के लिए, गाड़ी को चलाने के लिए आपको गाड़ी निकालना भी तो सीखना ही पड़ेगा ना। तो गाड़ी को बार बार आप इधर से उधर, इधर से उधर घूम घूम करके देखिए, अपने दिमाग में उसकी इमेज फिक्स कर लीजिए कि हमारी गाड़ी का साइज़ इतना है, इतनी जगह में से निकल जाएगी। और हाँ, यदि आप नए हैं हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। कार से रिलेटेड, कार से रिलेटेड रिव्यूज़ आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं।